हाईलो फ्रेंड वेलकम बेक टो माई चाइनल बोटने एक गले पे हम न्यूट केसे बिटा थे हो सिंखेंगे आच पहले तो माजिन दिखते है कितनी है शोल्डर से मैंने साड़े साथ की माजिन ली है और लेंद में हम 17 इंच है हम एक इंच बढ़ाते थे अभी हमको दो इंच बढ़ाना ही यूँकि पाइपिंग लगाने के लिए हम नीचे से कटिंग करेंगे कि इसलिए हमको दो इंच एस्टर रखना पड़ेगा और चेस्ट का माप है दस इंच की छाती है बारा इंच की रख दिए पूरी वीडियो हाँ देखने के लिए प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीज़े और मैं अभी ब्लाउस बीस को जॉइन कर रही हूँ मतलब आस्तर को ब्लाउस बीस जॉइन किया है अभी इसको नेकी मार्जिंग बताती हो आपको कैसी कितना लेना और कितना नहीं उपा से ल कि पर लिए अपुडकी में ऑस्तिता सव्यभानी उन्हारम कर प्लाओरों ज्यूर्णीतर जरूर कि हम धेना इन्च में सवत एक्शनयाग जानता नहीं में लेंग तो नच इन्च का लिए इसम्हें जiddगा पहुर्णीनाश बीचो क्योंसे तुक्व कि व दो लेनागे की उ तो आपको बता ही कैसे क्या और यह मैं दिख़ना रही हूँ जो मार्जिंग की नीचे से उपर से कुझा होनों के मार्जिंग करनी है तों संब से कुझा है अपको और जो को तё कट किया है शक् venir ऑनों भी हम के पाइप मन और McGन diff लगाने है कि मतलब पर के तो मुझे जरूर कमेंट में बताया है मैं आपके लिए पाइपिंग की वीडियो लेके आऊँगी उसके बाद हमारे दोनों भी कपड़े वे पाइपिंग लगाई है उसके बाद हमारे आरम लेवाद से सिलाई लगा कर सामने से सिलाई डबल शिलाई लगानी है क्योंकि वो निकलना नहीं चाहिए फिर से एक बार आप सिलाई लगा नहीं लगाई है उसके बाद एसा हमारा नेक दिखेगा उसके बाद हमारा जो नेक कट किया ताना वह हमको रखना है कि वह आपको पेपर में मार्जिंग करके उस पे हमारा हमको नेट लगानी है ऐसे पेपर को चारो साइट से मार्ज करने की उसके बाद हमारा प्ले नेट लेने का मतलब पहला चोईन करके उसके बास हमको प्लेटी एसे छोटे-छोटे करके प्लेटी लगानी है पहले तो मैंने जो राउंड बनाया है ना उस पे पहले स्टिच करते हैं पूरी साइट से फिर थोड़े-थोड़े करके प्लेटी लगानी है चोटे चोटे करके दोनों भी साइट से सेम सिलाई माजन सेम इसे पट्टी आनी चाहिए इसे मेरा अपड़ा रेडी हो गया है आपी उस पे बिटाना है चार तरफ से सिलाई लगा कर उसके बाद वह पेपल जो हुआ है वह निकल निकालना है चारा के वीडियो केसी लगे क्य